नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके हमारी इस नई वीडियो में तो दोस्तों आज हम आपको बताने हुए IERD 2021 इंटरंस इक्जाम यानि की प्रविस परिक्षा का परिराम कैसे देखेंगे मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगा ये भी बतामगा कैसे आपको पता चलेगा कि ये आप इसके लिए कॉलिफाइड है कि ये नहीं कॉलिफाइड है तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करते है सबसे पहले आपको बता दिए रिजल्ट आपको कहां पर मिलेगा तो ये रिजल्ट आपको मिलेगा करका यहाँ प्याय fare दोस्तों आपको या तो रर्यस्टेसर नंबर नॉ thành या तो रोल नंबर दाला लेकिन साथी सहथ आपको डेटर बंप डालना कम्पल सरी नहाँ आपको रइस्टेसर नंबर डौन नंबर में जिस कोई एक चीज़ दालनी यह दिदह सकते बीच में all लगा हुआ है या तो रो नमबर दाल दीजो साथी साथ आपको रेजिटरेसर नमबर दाला है उसके यहाँ पे चोट असा बटन दिखाए दिखाए रहा है जिसमें लिकाए click here to see result दो चलिए दोस्तों मैं candidate का दालता हूँ यह क्या आपको मैं दो result चेक करके दिखाऊंग ठीक उसी की नीचे उसकी पिता का नाम आपको नीचे है यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर रिजल्ट आ रहा है status not qualified यानि किसका सीधा मतलब है जो candidate not qualified है वो counseling की प्रक्रिया प्रवेस प्रक्रिया में आप सामिल नहीं हो सकते अगर second married list लिस्ट नहीं आती है तो अगर पा यहाँ पर एक दूसर रेजर्ट खोला है और आप देख सकते हैं मैंने वहीं सीव डिटेज दाली लेकिन यहाँ पर जो candidate है वो qualified है आप देख सकते है नेम और फादर नेम आ रहा और जो candidate qualified उनको वहाँ पर उनको merit list भी मिझ लेगी और ठीक उसी नीचे आप देख सकते है qualified not qualified और जो लो qualified है वो तुरंत ही अपना counseling का letter भी जो है download कर सकते है मैं letter भी आपको download करके दिखाने वाला हो यहाँ देख सकते है क्लिक है to download counseling letter तो इस पर किलिक करते हैं दोस्तों जैसे आप उसके download पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देखेंगे इसमें आपको दो पेश का counseling का instruction भी मिल जाएगा जिसमें साफ साफ दिखा हुआ Institute of Engineering and Rural Technology प्रियाग्राज दुआरा इसको जारी किया गया इसमें आपको क्याट है documents चाहिए और जो आपका सुल्क है देख सकते है कि 1840 रुपे counseling की फीज जो है निर्धारित की गई है 1000 दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक लिए जाज़ा दीजे नमस्कार धन्यवाद